दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, अक्टूबर में कहर बरपाएगी कोरोना की तीसरी लहर, केंद्र सरकार की टीम की रिपोर्ट, बच्चों को सबसे ज्यादा खतरा। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर के बाद लोग जिस तरह से लापरवाह हो गए हैं, उनकी नींद उड़ाने वाली खबर सामने आई है। केंद्र सरकार की एक कमेटी ने कहा है कि इसी अक्टूबर में कोरोना की तीसरी लहर कहर बरपा सकती है। भयावह बात यह है कि कोरोना की तीसरी लहर में सबसे ज्यादा खतरा बच्चों को हो सकता है। केंद्र सरकार की टीम ने तीसरी लहर को लेकर देश में की जा रही तैयारियों को नाकाफी बताते हुए इलाज के तमाम बंदोबस्त तैयार रखने को कहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय मंत्रालय के तहत आने वाले national institute of disaster management की कमेटी ने कोरोना की तीसरी लहर का अध्ययन करने के बाद रिपोर्ट तैयार किया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक देश में सितंबर के आखिरी तक कोरोना की तीसरी लहर का असर दिखना शुरू हो जाएगा। अक्टूबर में इसका पीक आएगा, तब ऐसी स्थिति हो सकती है कि देश में हर रोज कोरोना के पाँच लाख से ज़्यादा मरीज पाए जाए। ऐसे में पूरे देश में दो महीने तक जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो जाएगा। कई जगहों पर लॉकडाउन की भी जरूरत पड़ेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब हर तरह के आपात सेवाओं के लिए डायल करें 112 नंबर, एक जगह मिलेगी पुलिस, एम्बुलेंस व अग्निशामक सेवाएं। जी हाँ, राज्य में अब हर तरह की इमरजेंसी के लिए जल्द ही एक नंबर 112 होगा। इसके लिए emergency response support system launch किया जाएगा। गृह विभाग ने इस दिशा में सिस्टम तैयार करने का काम शुरू कर दिया है। इसके तहत 400 गाड़ियां खरीदी गई है, जो इमरजेंसी नंबर पर कॉल किए जाने पर स्पॉट पर पहुंचने और गश्ती के काम आएगी। पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों के अनुसार इस साल दिसंबर माह में इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम को लॉन्च करने की तैयारी है। दरअसल राज्य में अभी अलग अलग इमरजेंसी सेवाओं के लिए अलग अलग नंबर है। पुलिस के लिए सौ, फायर ब्रिगेड के लिए एक सौ एक और एम्बुलेंस के लिए एक सौ दो इमरजेंसी नंबर डायल करना होता है। नया सिस्टम लॉन्च होने के बाद इमरजेंसी सेवा के लिए एक ही नंबर 112 डायल करना होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में किसानों के लिए प्रोत्साहन राशि की दर निर्धारित, जानिए फसल के किस मॉडल पर कितनी मिलेगी मदद। जी हाँ, खेती में नई तकनीक के हस्तांतरण को बढ़ावा देने के लिए कृषि विभाग ने विभिन्न मॉडलों की प्रोत्साहन राशि की दर को निर्धारित कर दिया है। कृषि निदेशक आदेश तितरमारे की अध्यक्षता में यूनिट कॉस्ट कमेटी की बैठक हुई। यूनिट कॉस्ट मॉडल पर दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि की बात करें तो चावल के मॉडल पर किसान को छत्तीस सौ रुपये प्रति एकड़ अथवा नौ हजार रुपये प्रति हेक्टेयर मदद मिलेगी। बिना जुताई के गेहूं, अरहर, उड़द उगाने पर भी यही राशि मिलेगी। हाइब्रिड मक्का, सोयाबीन और गर्मी की मूंग के लिए सरकार किसान को चौबीस सौ रुपये प्रति एकड़ देगी।
बड़ी खबर, पीएम मोदी से मुलाकात के बाद एक सुर में बोले सीएम नीतीश और तेजस्वी, कहा बड़े गौर से सुनी गई है बात, अब निर्णय का है इंतजार। जातीय जनगणना की मांग को लेकर सोमवार को बिहार के सीएम नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने 10 अलग अलग दलों के प्रतिमंडल के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद सीएम नीतीश और तेजस्वी यादव ने मीडिया से एक सुर में बात की। दोनों नेताओं ने कहा कि प्रधानमंत्री ने बड़े गौर से उनकी बात सुनी है, अब उन्हें इस संबंध में निर्णय का इंतजार है। सीएम नीतीश ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री ने सबकी बातें को बड़ी गौर से सुना है। उन्होंने जातीय जनगणना की मांग से इनकार नहीं किया है। हमें उम्मीद है कि वह इस बारे में विचार करके उचित निर्णय लेंगे। इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि राष्ट्रीय हित में हम सब दस पार्टियों के लोग एक साथ आए हैं। यह ऐतिहासिक काम होने जा रहा है। ये मांग सिर्फ बिहार नहीं पूरे देश के लिए है। देश के गरीब आदमी को इसका लाभ मिलेगा। बड़ी खबर, पीएम नरेंद्र मोदी ने तेजस्वी से पूछा लालू यादव का हाल, मुकेश सहनी ने उपहार में दिए चांदी की मछली। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में जाति आधारित जनगणना की मांग पर प्रधानमंत्री से मिलने गए तेजस्वी यादव से पीएम मोदी ने उनके पिता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव की तबीयत के विषय में जाना। वहीं मुकेश सहनी ने प्रधानमंत्री को मछली भेंट की। वीआईपी विधायक दल के नेता मुकेश सहनी ने कहा कि प्रधानमंत्री के समक्ष मुख्यमंत्री ने काफी मजबूती के साथ जाति आधारित जनगणना की मांग के समर्थन में हम लोगों की बात कही है। प्रधानमंत्री ने काफी गंभीरता से सुना है, उनका रुख सकारात्मक दिखा है। पीएम से मुलाकात के बाद सहनी ने ट्वीट करते हुए कहा कि बिहार में एक कहावत है कि मछली से किसी काम की शुरुआत या यात्रा शुभ होता है, इसलिए मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी को चांदी का मछली सब प्रेम भेंट किया है। तेजस्वी यादव ने मैट्रिक इंटर फॉर्म भरने और एडमिशन का डेट बढ़ाने की मांग की। बीपीएससी परीक्षा को भी स्थगित करने की गुजारिश। जी हां, बिहार में इन दिनों बाढ़ से तबाही मची हुई है। कोरोना के बाद बाढ़ के कारण बच्चों की पढ़ाई पर काफी बुरा असर पड़ा है। बाढ़ प्रभावित इलाकों में बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उन्हें काफी कठिनाई हो रही है। वहीं कई स्कूल और कॉलेज ऐसे भी हैं जो बाढ़ की पानी से जलमग्न हो गए हैं। छात्र छात्राओं की परेशानी को देखते हुए बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार को पत्र लिखा है। तेजस्वी यादव ने बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी को पत्र लिखकर गुजारिश की है कि छात्र छात्राओं के हित में वार्षिक माध्यमिक परीक्षा और इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए फॉर्म भरने और ग्यारहवीं में एडमिशन कराने की आखिरी तारीख को बढ़ाई जाए। उन्होंने कहा कि सरकार ने 24 अगस्त को लास्ट डेट घोषित किया है, जिसे कम से कम एक महीने बढ़ा दिया जाए ताकि बाढ़ प्रभावित इलाकों में रहने वाले स्टूडेंट आसानी से एडमिशन ले सके।
अगली बड़ी खबर, बीपीएससी की एपीओ परीक्षा स्थगित, पाँच सौ तिरपन पदों पर होनी थी नियुक्ति। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने एपीओ की नियुक्ति हेतु बीपीएससी द्वारा ली गई प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के संशोधन के आलोक में मंगलवार को होने वाले एपीओ की मुख्य परीक्षा को स्थगित कर दिया है। इसके लिए बीपीएससी ने अपने वेबसाइट पर एक नोटिफिकेशन जारी किया है। न्यायाधीश चक्रधारी शरण सिंह की एकलपीठ ने सुदीप कुमार दास की याचिका पर सुनवाई करते हुए बीपीएससी को यह निर्देश दिया है कि प्रारंभिक परीक्षा के रिजल्ट को संशोधित कर रिजल्ट को प्रकाशित करे। बड़ी खबर, बिहार की जनता को मिलेगी सौगात, तीन स्टेट हाईवे समेत चार सड़कों का सीएम नीतीश 25 को करेंगे उद्घाटन। जी हां, बिहार के तीन राज्य उच्च पथों व एक बाईपास का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 25 अगस्त को करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से होने वाले इस लोकार्पण समारोह की तैयारी बिहार राज्य पथ विकास निगम ने कर ली है। इन सड़कों के होने से इलाके विशेष के लोगों का आवागमन आसान होगा। आपको बता दें कि जिन सड़कों का लोकार्पण होगा उसमें सबसे पहला सड़क बिहिया जगदीशपुर पीरो बिहटा राज्य उच्च पथ संख्या 102, दूसरी सड़क अमरपुर अकबर नगर एसएच पचासी है और तीसरी सड़क घोंगा पंजवारा एसएच चौरासी है। बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री बनने के बाद पहली बार पटना पहुंचे पारस, कहा हाजीपुर मुजफ्फरपुर के बीच एक विश्वविद्यालय खोला जाएगा। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री पशुपति कुमार पारस ने पटना एयरपोर्ट के बाहर पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि बिहार में फूड प्रोसेसिंग यूनिट की अपार संभावना को देखते हुए अपने विभागीय सचिव को कई तरह के निर्देश दिए हैं, जिसमें मुख्य रूप से हाजीपुर, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर में केला और लीची की खेती को देखते हुए रोड मैप बनाकर फैक्ट्री खोलने की दिशा में काम किया जाएगा। पारस ने कहा कि हाजीपुर मुजफ्फरपुर के बीच एक विश्वविद्यालय भी खोला जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में अनोखी खोज, डूबने से बचाने वाला हेलमेट बना, भागलपुर में पंद्रह लोगों के साथ किया गया सफल परीक्षण। जी हां, जीवन जागृति सोसाइटी के तत्वावधान में डॉक्टर अजय कुमार द्वारा बनाए गए वाटर हेलमेट का सबौर के एन एच एट्टी के पास परीक्षण किया गया। यह इंग्लिश गांव के पंद्रह लोगों के सिर में वाटर हेलमेट बांधा गया। उनमें से एक सत्तर साल के बुजुर्ग भी थे। ऐसे में परीक्षण करने के लिए पानी में कुछ दूर जाने के बाद सभी लोग वाटर हेलमेट पहनकर कई फीट गहराई पानी में कूद गए। इस दौरान देखा गया कि सभी लोग बिना तैरे कई मिनटों तक पानी की सतह पर आराम से रहे। यहां तक कि उनको चिप्स का पैकेट खाने के लिए दिया भी गया, वे आसानी से उसे खा सके। साथ ही पानी में हेलमेट लगाए उन लोगों को किसी तरह की परेशानी नहीं हुई, बल्कि दो पानी में बह गए थे, वो धार में चले गए लेकिन डूबे नहीं। इसकी लागत मात्र डेढ़ सौ के लगभग आएगी। उन्होंने सरकार से गुजारिश की है कि संबंधित अधिकारी खुद इसका परीक्षण करे और इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाए। साथ ही इस वाटर हेलमेट को हेलमेट की तरह नाव में चढ़ने से पहले पहनना अनिवार्य कर दिया जाए ताकि सैकड़ों की जान बच सके।
बिहार पंचायत चुनाव की गाइडलाइन जारी, जान लीजिए मुखिया और सरपंच चुनाव के सभी नियम और शर्तें। जी हाँ, बिहार में चुनाव आयोग ने चुनाव को लेकर गाइडलाइन जारी कर दिया है। चुनाव आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार मुखिया, सरपंच और पंचायत समिति पद के लिए नाम निर्देशन पत्र दाखिल करने के लिए एक एक हजार रुपया शुल्क लगेगा। वहीं जिला परिषद पद के लिए नॉमिनेशन शुल्क दो हजार रुपये देना होगा। ग्राम कचहरी के पंच व ग्राम पंचायत के वार्ड सदस्य के लिए ढाई ढाई सौ रुपये शुल्क लगेगा। महिला, अनुसूचित जाति, जनजाति व पिछड़े वर्ग के सभी पदों पर नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए निर्धारित शुल्क की आधी राशि देनी होगी। नाम निर्देशन पत्र अभ्यर्थी के द्वारा स्वयं निर्वाची पदाधिकारी या सहायक निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष प्रस्तुत करना है। किसी भी हालत में डाक या प्रस्तावक या किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा दाखिल नहीं किया जाएगा। इसके अलावा अनारक्षित पद पर आरक्षित कोटि का कोई भी अभ्यर्थी चुनाव लड़ सकता है। अभ्यर्थियों को नामांकन पत्र दाखिल करने के समय नियम 40 के अनुसार नामांकन शुल्क देना होगा। जिला परिषद के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के लिए नाम निर्देशन पत्र अनुमंडल कार्यालय में दाखिल किया जाएगा। वहीं ग्राम कचहरी, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति सदस्य व प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के लिए नाम निर्देशन पत्र प्रखंड कार्यालय में दाखिल किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार को अनलॉक में मिलेगी और रियायत, खुल सकते हैं धार्मिक स्थल, नाइट कर्फ्यू में मिल सकती है छूट। जी हां, राज्य में लागू अनलॉक पाँच की समय सीमा बुधवार को समाप्त हो रही है। अनलॉक को लेकर आने वाले नए आदेश में छूट का दायरा और बढ़ाया जाएगा। धार्मिक स्थलों को भी खोलने की अनुमति दी जा सकती है। रात्रि कर्फ्यू में भी छूट मिलने की संभावना है। पार्क को खोलने का समय भी बढ़ाया जा सकता है। एक दो दिन में इसकी औपचारिक घोषणा कर दी जाएगी। आपको बता दें कि सोमवार को राज्य में कोरोना की स्थिति और अनलॉक को लेकर मुख्य सचिव ने अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें कई जिलों के डीएम से भी रियायत बढ़ाने आदि पर विचार विमर्श किया गया। सूत्रों के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिल्ली के लौटने के बाद इस बार अंतिम मुहर लगेगी और औपचारिक घोषणा की जाएगी। बड़ी खबर, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का ऐलान, 6 से 25 सितंबर तक राज्य में चलेगा मिशन परिवार विकास अभियान। जी हां, बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में 6 सितंबर से 25 सितंबर तक मिशन परिवार विकास अभियान आयोजित किया जाएगा। इसके तहत 6 सितंबर से 12 सितंबर तक दंपति संपर्क सप्ताह तथा 13 सितंबर से 25 सितंबर तक परिवार नियोजन सेवा पखवाड़ा आयोजित किया जाएगा। बड़ी खबर, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी का फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी, जानिए कब से होगा एडमिशन। जी हाँ, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी ने ग्रेजुएशन पार्ट वन में एडमिशन के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट सोमवार को जारी कर दिया है। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में शामिल स्टूडेंट 24 अगस्त से आवंटित कॉलेजों में एडमिशन ले सकते हैं। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में बिरासी हजार पाँच सौ सत्तावन स्टूडेंट को जगह मिली है। इसमें बीए में सबसे अधिक पैंतालीस हजार एक सौ छियासठ, बीएससी में पच्चीस हजार चालीस, बीकॉम में सात हजार चार सौ चार और ऑल जनरल में चार हज़ार नौ सौ सैंतालीस स्टूडेंट फर्स्ट मेरिट लिस्ट में शामिल हुए हैं। आपको बता दें कि स्नातक सत्र 2021-24 के लिए एडमिशन प्रक्रिया 24 अगस्त से 8 सितंबर तक होगा। और अंत की बड़ी खबर जीएसईसीएल में विद्युत सहायक जेई के 155 पदों पर भर्तियां। जी हाँ, Gujarat state electricity corporation limited ने विद्युत सहायक के विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए इच्छुक व योग्य अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन 25 अगस्त 2021 से शुरू होंगे और 14 सितंबर 2021 को शाम 6 बजे तक आवेदन जमा कराए जा सकेंगे। इच्छुक अभ्यर्थी ऑफिशियल वेबसाइट gsecl.in पर जाकर पूरा भर्ती नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। आपके अनुसार बिहार में मैट्रिक इंटर में फॉर्म भरने के एडमिशन का डेट बढ़ाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।